नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार विधानसभा चुनाव का शंखनाद हो चुका है, बिहार में चुनावी मौसम जारी है, लेकिन इस बीच में जिस तरह दशहरे के मौके पर मुंगेर में निंदनीय घटना घटी है, उस पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार की सरकार को घेरा है। क्या कुछ कहा है तेजस्वी यादव ने, आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर? आपको हम अभी एक वीडियो दिखाएंगे, आप इस वीडियो में सुनिए कि तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर इस घटना को लेकर क्या कुछ हमला बोला है।
देखिए, हमने तो पहले ही बोला कि जनरल डायर की याद दिलाता है ये घटना, जलियांवाला बाग की याद ये घटना दिलाती है। और हम तो कुछ कहेंगे नहीं, लेकिन आप भी जानते हैं वहाँ जो पुलिस प्रशासन में जो लोग थे, जेडीयू के एक बड़े नेता के घर के ही हैं, तो हमको इस पर टिप्पा टिप्पणी नहीं करना। इतनी निंदनीय घटना है, जितना भी इसका खंडन किया जाए वो कम है। हमारी सरकार बनेगी तो उन परिजनों को इंसाफ दिलाएंगे।
तो सुना आपने, आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने इस तरह मुंगेर में घटी इस निंदनीय घटना को लेकर नीतीश कुमार की सरकार को घेरा है। साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि अगर आने वाले चुनाव के नतीजे में अगर आरजेडी की सरकार बिहार में बनती है, उनकी सरकार अगर बिहार में बनती है, तो वो मृतक के परिजनों को इंसाफ भी जरूर दिलाएंगे। अब क्या कुछ होगा, 10 नवंबर को किसका, किसकी सरकार बनेगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि बिहार में पहले चरण का मतदान हो चुका है और अब दो चरण के मतदान बिहार में होने बाकी हैं, जो कि 3 नवंबर और 7 नवंबर को होंगे और 10 नवंबर को बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे आ जाएंगे। तो फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाजत और बिहार विधानसभा चुनाव के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए Nation News के साथ। देखते रहिए Nation News को। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।